प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम छठी कक्षा के विज्ञान का दसवां अध्याय गति एवं दूरियों का मापन पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम यह जानेंगे कि हमने पहले क्या सीखा है। बच्चों, आप घर से स्कूल किस प्रकार आते हैं? यातायात के और संसाधन कौन-कौन से हैं? आपके घर से स्कूल कितनी दूरी पर है? आप अपना कद किस प्रकार मापते हैं? आज हम क्या सीखेंगे? यातायात की कहानी, किसी वस्तु की लंबाई मापने के अलग-अलग ढंग, मापन के मानक मात्रक, किसी वक्र रेखा की लंबाई मापना, हमारे चारों ओर गतिशील वस्तुएँ, गति के प्रकार। यातायात की कहानी। प्राचीन काल में लोगों के पास यातायात के कोई साधन नहीं थे। वे पैदल चलते थे तथा अपना सामान अपनी पीठ पर लादकर ले जाते थे। बाद में मानव यातायात के लिए पशुओं का उपयोग करने लगा। प्राचीन काल में जल मार्गों में आने जाने के लिए नावों का उपयोग किया जाता था। आरंभ में लकड़ी के लट्ठों से जिनमें खोखली गुहिका बनाई जा सके नावें बनाई जाती थीं। इसके पश्चात लोगों ने लकड़ी के विभिन्न टुकड़ों को आपस में जोड़कर नाव की आकृति बनाना सीख लिया। ये नावें जल में रहने वाले जीवों की आकृतियों के सदृश थीं। पहिए के आविष्कार ने यातायात की प्रणाली में अत्यंत महत्वपूर्ण परिवर्तन किए। पिछले हजारों वर्षों में पहिए के डिजाइन में सुधार किए गए हैं। पहियों पर चलने वाली गाड़ियों को खींचने के लिए पशुओं का उपयोग किया जाता था। 19वीं शताब्दी के प्रारंभ तक भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तक परिवहन के लिए पशुओं, नावों तथा जहाज़ों पर निर्भर करते थे। वाष्प इंजन के आविष्कार से परिवहन के नए साधनों का विकास हुआ। वाष्प इंजन से चालित सवारी गाड़ियों तथा माल गाड़ियों के डिब्बों के लिए रेल की पटरियाँ बनाई गईं। इसके पश्चात मोटर कार, ट्रक तथा बस जैसे स्वचालित वाहन आए।
जल पर परिवहन के साधन के रूप में मोटर से चलने वाली नाव और जहाज़ों का उपयोग होने लगा। 19वीं शताब्दी के प्रारंभ के वर्षों में वायुयान का विकास हुआ, जिनमें बाद में सुधार किए गए और इन्हें यात्री तथा सामान ले जाने योग्य बनाया गया। विद्युत रेलगाड़ी, एकल रेल, पराध्वनिक वायुयान तथा अंतरिक्षयान 20वीं शताब्दी के कुछ योगदान हैं। बच्चों, आप यह कैसे पता लगाएँगे कि आप अपने स्कूल तक की दूरी पैदल चलकर तय कर सकते हैं अथवा स्कूल पहुँचने के लिए आपको बस या रिक्शे की आवश्यकता होगी? जब आपको कुछ खरीदना होता है, तब क्या आपके लिए बाजार तक पैदल जाना संभव होता है? आप इन प्रश्नों के उत्तर कैसे जानेंगे? कोई स्थान कितना दूर है, यह प्रायः जानना महत्वपूर्ण होता है, ताकि हम यह अनुमान लगा सकें कि वहाँ पहुँचने के लिए हम कैसे जाएँगे। पैदल चलकर, बस से, रेलगाड़ी से, पानी के जहाज़ से, वायुयान से अथवा कोई अंतरिक्ष यान लेना होगा। कभी-कभी ऐसी वस्तुएँ भी होती हैं जिनकी लंबाई अथवा चौड़ाई जानने की हमें आवश्यकता होती है। बच्चों, हम एक डेस्क की लंबाई मापने का प्रयास करेंगे। डेस्क के ठीक मध्य में एक चिन्ह बनाएँ तथा डेस्क को दो बराबर भागों में बांटने के लिए एक रेखा खींचें। अब एक डंडे की सहायता से डेस्क की लंबाई और चौड़ाई मापें। यह देखो कुल कितने डंडे बनते हैं। इस प्रकार बच्चों, डेस्क की लंबाई और चौड़ाई एक लंबे धागे या डोरी या फिर हम अपने बालिश्त से भी माप सकते हैं। ऐसे अनेक अवसर आते हैं जब हमें लंबाई अथवा दूरियाँ मापने की आवश्यकता होती है। दर्जी कपड़े की लंबाई यह जानने के लिए मापता है कि वह कपड़ा कुर्ता सीने के लिए पर्याप्त है अथवा नहीं। बढ़ई किसी अलमारी की लंबाई तथा चौड़ाई इसलिए मापता है ताकि वह यह जान सके कि इस अलमारी के दरवाजे को बनाने के लिए कितनी लकड़ी की आवश्यकता होगी। किसी किसान को अपने खेत की लंबाई तथा चौड़ाई अथवा उसके क्षेत्रफल जानने की इसलिए आवश्यकता होती है ताकि वह यह जान जाए कि वह अपने खेत में कितने बीज बो सकता है तथा उसे अपनी फसलों के लिए कितने जल की आवश्यकता होगी। यदि आपसे पूछा जाए कि आपकी लंबाई कितनी है, तब आप एक ऐसी सरल रेखा की लंबाई बताएँगे जो आपके सिर से आपके पैर की एड़ी तक की रेखीय लंबाई के बराबर है। यह कमरा कितना लंबा है? यह डेस्क कितना चौड़ा है? दिल्ली लखनऊ से कितनी दूर है? पृथ्वी से चंद्रमा कितनी दूर है?
इन सभी प्रश्नों में एक बात समान है, ये सभी दो स्थानों के बीच की दूरी से संबंधित हैं। दो स्थान मेज के दो किनारों की तरह पास-पास हो सकते हैं। इसके विपरीत दो स्थान जम्मू और कन्याकुमारी की तरह एक दूसरे से बहुत दूर भी हो सकते हैं। मापन के मानक मात्रक। प्राचीन काल में पैर की लंबाई, अंगुली की चौड़ाई तथा एक कदम की दूरी, इन सभी मापों का मात्रक के रूप में सामान्य उपयोग होता था। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि लंबाई क्या होती है? किसी वस्तु की प्रारंभिक बिंदु से अंतिम बिंदु तक की दूरी को उस वस्तु की लंबाई कहा जाता है। हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने अवश्य ही लंबाई के बहुत अच्छे मापन का उपयोग किया होगा, क्योंकि यह खुदाई में प्राप्त परिशुद्ध ज्यामितीय रचनाओं को देखने से प्रमाणित होता है। कोहनी से अंगुली के छोर तक की लंबाई, जिसे हाथ कहते हैं, लंबाई के मात्रक के रूप में प्राचीन मिस्र में उपयोग किया जाता था, जिसे संसार के अन्य भागों में भी मान्यता प्राप्त थी। संसार के विभिन्न भागों में लोग लंबाई के मात्रक के रूप में फुट का उपयोग करते थे। अलग-अलग क्षेत्रों में फुट की लंबाई थोड़ी भिन्न थी। लोग एक गज कपड़ा फैली बांह के सिरे से अपने ठोड़ी तक मापते थे। रोमवासी अपने पग अथवा कदमों से लंबाई मापते थे। प्राचीन भारत में छोटी लंबाइयों को मापने के लिए अंगुल अथवा मुट्ठी का उपयोग किया जाता था। आज भी भारत के कई शहरों में हम पुष्प विक्रेताओं को पुष्पहारों को बेचते समय अपनी भुजाओं का उपयोग लंबाई के मात्रक के रूप में करते हुए देख सकते हैं। सुविधानुसार शरीर के ऐसे बहुत से भागों का मात्रकों के रूप में उपयोग होता रहा है। तथापि प्रत्येक व्यक्ति के शरीर की आमापों में थोड़ी भिन्नता हो सकती है। शायद इसी कारण भी मापन में उलझने आई होंगी। वर्ष 1790 में फ्रांसीसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की, जिसे मीटरी पद्धति कहते हैं। एक समानता के लिए समस्त संसार के वैज्ञानिकों ने मापन के मानक मात्रों के एक सेट को स्वीकार कर लिया है। आजकल जिस मात्रक प्रणाली का उपयोग हो रहा है उसे अंतर्राष्ट्रीय मात्रक प्रणाली एसआई मात्रक कहते हैं। लंबाई का एसआई मात्रक मीटर है। लंबाई मापते समय हमें निम्नलिखित सावधानियाँ बरतने की आवश्यकता होती है। पैमाने को वस्तु के संपर्क में इसकी लंबाई के अनुदिश रखिए।
कुछ पैमानों के सिरे टूटे हो सकते हैं। आप इन पैमानों के शून्यांक स्पष्ट नहीं देख सकेंगे। ऐसे प्रकरणों में पैमाने के शून्यांक से माप लेने से बचिए। आप पैमाने का कोई अन्य पूर्णांक जैसे एक सेंटीमीटर काम में ला सकते हैं। तब आपको दूसरे सिरे के पाठ्यांक से इस पूर्णांक के पाठ्यांक को घटाना चाहिए। माप लेने के लिए आंख की सही स्थिति भी महत्वपूर्ण होती है। आपकी आंख जिस बिंदु की माप ली जानी है उसके ठीक सामने होनी चाहिए। लंबाई को मीटर पैमाने और मापक छड़ आदि के साथ मापा जा सकता है। लंबाई की इकाई मीटर होती है। अधिक लंबाई को एक और इकाई किलोमीटर में मापा जा सकता है। एक किलोमीटर बराबर है हजार मीटर। छोटी लंबाई को सेंटीमीटर इकाई से भी मापा जा सकता है। बच्चों, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, इसीलिए मापन की सही मानक इकाइयों का पता होना जरूरी है। किसी वक्र रेखा की लंबाई मापना। बच्चों, किसी वक्र रेखा की लंबाई मापने के लिए हम धागे का उपयोग कर सकते हैं। बच्चों, आप बता सकते हैं क्यों? वह इसलिए क्योंकि टेढ़ी मेढ़ी रेखा को किसी स्केल या और मापक यंत्र के साथ नहीं मापा जा सकता। धागे को एक रेखा के प्रारंभिक बिंदु पर रखें। अपनी पहली उंगली की सहायता से धागे को वक्र रेखा के साथ-साथ फैलाओ। जहां पर रेखा खत्म हो वहां तक पहुंचे धागे पर एक निशान लगाएं। अब धागे को फैलाकर किसी स्केल की सहायता से निशान तक माप लें। इस प्रकार हम किसी वक्र रेखा की लंबाई माप सकते हैं। हम देखते हैं कि मापन का अर्थ किसी अज्ञात राशि की उसी प्रकार की कुछ ज्ञात राशि से तुलना करना है। इस ज्ञात निश्चित राशि को मात्रक कहते हैं। किसी माप के परिणाम के दो भागों में व्यक्त किया जाता है। एक भाग संख्या है, दूसरा भाग ली गई माप का मात्रक होता है। उदाहरण के लिए,
यदि कमरे की लंबाई चार मीटर है तो।
चार एक संख्या है और मीटर एक मात्रक है जिसे मापन के लिए चुना गया है। विराम में वस्तु। हमारे आसपास बहुत सी वस्तुएं हैं। कुछ वस्तुएं गतिशील होती हैं और कुछ विराम में होती हैं। तो ये जो आप तस्वीर में देख रहे हैं, ये कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो विराम में हैं।
अब यह जो वस्तुएँ हैं, ये हमारे चारों ओर की गतिशील वस्तुएँ हैं। गति के प्रकार। गति के तीन प्रकार होते हैं, सरल रेखीय गति, वर्तुल गति, आवर्ती गति। हम अपने चारों ओर की कुछ वस्तुओं को गति करते हुए देखते हैं और कुछ विराम अवस्था में होती हैं। गति का अर्थ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन से है, जैसे चलता हुआ पंखा, चलती हुई कार और उड़ते पक्षी आदि। गति कई प्रकार की हो सकती है, जैसे सरल रेखीय गति, अर्थात सीधी रेखा में किसी वस्तु या व्यक्ति का गतिशील होना। जैसे आप सीधी सड़क पर चलती हुई कार और सिपाहियों की मार्च पास्ट देख सकते हैं। बच्चों, गति की एक और प्रकार है वर्तुल गति। वर्तुल गति से अर्थ है कि किसी वस्तु का वृत्ताकार पथ में घूमना, जैसे चलते हुए पंखे के फर और घड़ी की सुइयां आदि। इसी तरह आवर्ती गति भी गति का ही एक प्रकार है। जब कोई वस्तु एक निश्चित समय के बाद अपनी गति को दोहराती है तो ऐसी गति को आवर्ती गति कहा जाता है। पेंडुलम, झूला झूलते बच्चे की गति, सितार की डोरियों की गति आदि। यह सब आवर्ती गति की उदाहरणें हैं। कई बार एक ही स्थिति में दो प्रकार की गतियाँ भी देखी जा सकती हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि जब एक बच्चा बॉल को किक करता है तो बॉल गोल गोल घूमती हुई दूर जाती है। बच्चों, यहाँ पर बॉल गोल घूमने के कारण वर्तुल गति करती है और सीधी रेखा में दूरी तय करने के कारण सरल रेखीय गति भी कर रही है। दोहराई। एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए परिवहन के विभिन्न साधनों का उपयोग किया जाता है। प्राचीन काल में अब तक यातायात के अलग-अलग संसाधनों का प्रयोग किया गया है, जैसे कि साइकिल, बैलगाड़ी, बस, रेलगाड़ी, हवाई जहाज़ और कई और। प्राचीन काल में लोग पैर की लंबाई, अंगुली की चौड़ाई, एक कदम की दूरी आदि का उपयोग मापन के मात्रक के रूप में करते थे। इससे उलझनें होती थीं तथा इसलिए किसी एक समान मापन प्रणाली को विकसित करने की आवश्यकता उत्पन्न हुई। अब हम मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली एसआई मात्रक उपयोग करते हैं। इसे समस्त संसार में मान्यता प्राप्त है।
एसआई मात्रकों में लंबाई का मानक मात्रक मीटर है। प्रत्येक मीटर को 100 बराबर भागों में बांटा जाता है, जिसे सेंटीमीटर कहा जाता है। सरल रेखा के अनुदिश गति को सरल रेखीय गति कहते हैं। वर्तुल गति में कोई वस्तु इस प्रकार गति करती है कि उस वस्तु की किसी नियत बिंदु से दूरी समान रहती है। ऐसी गति जो एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात दोहराती है, उसे आवर्ती गति कहते हैं। कोई भी रोलिंग करती हुई गेंद आगे की ओर गति करती है, इस प्रकार गेंद सरल रेखीय गति के साथ-साथ वर्तुल गति भी करती है। अब मैं आपसे कुछ रिक्त स्थान पूछूंगी। उम्मीद है कि आप सबको इसके जवाब आते ही होंगे। पहिए की खोज के साथ कौन से नए यातायात के संसाधनों की खोज हुई? इसका उत्तर है बस, रेलगाड़ी और साइकिल। मेरा दूसरा प्रश्न, परेड में चल रहे सिपाही कौन सी गति कर रहे हैं? तो इसका सही जवाब है सरल रेखीय गति। मेरा अगला प्रश्न, झूला झूलते हुए किसी बच्चे की गति डैश होती है। आवर्ती गति। मेरा अगला प्रश्न, एक किलोमीटर हजार मीटर के बराबर होता है, सही या गलत? सही, यह जवाब सही है। मेरा अगला प्रश्न, आवर्ती गति किसे कहते हैं?
ऐसी गति जो एक निश्चित समय अंतराल के पश्चात दोहराती है, उसे आवर्ती गति कहते हैं।
बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सबको यह समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।